दोस्तों देख सकते हो कि हमारे पास Realme C35 का फ़ोन है। इस फ़ोन में हमने डिस्प्ले फिंगरप्रिंट ऐड किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये डिस्प्ले फिंगरप्रिंट हमने ऐड किया है। तो अगर आप भी अपने फ़ोन पे डिस्प्ले फिंगरप्रिंट ऐड करना चाहते हो तो ये वीडियो एंड तक देखना है। चलिए तो मैं आपको पहले प्रूफ दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे चलिए मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ। तो ये देख सकते हो अनलॉक हो चुका है और ये रहा डिस्प्ले फिंगरप्रिंट। इसे फिर से हम वो करते हैं तो ये देख सकते हो अनलॉक हो चुका है। तो चलिए तो गाइस हम मैंने कैसे किया इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो आपको क्या करना है, सिंपल आपको अपने मोबाइल के सेटिंग पर चले जाना है। सेटिंग पे आने के बाद आपको यहाँ पे सिक्योरिटी पे आ जाना है, क्योंकि सिक्योरिटी से ही आपके लॉक्स लगते हैं। तो यहाँ पे सिक्योरिटी के आने के बाद आपको स्क्रीन लॉक दिख जाएगा। फिर इसके बाद आपको यहाँ पे फिंगरप्रिंट दिख जाएगा, फेस लॉक और यहाँ पे स्मार्ट लॉक। तो गाइस आपको फिंगरप्रिंट वाले के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपके फ़ोन का जो पासवर्ड हो आप वो पासवर्ड दे दीजिए। चलिए तो हम अपने मोबाइल का पासवर्ड दे देते हैं। फिर इसके बाद आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपने जितने फ़ोन पे अपने फिंगर ऐड किया होगा, यहाँ पे इतने फिंगर मैंने ऐड करके रख दिया है। तो आप भी अगर ऐड करना चाहते हो तो फिर से ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको ऐड के ऊपर क्लिक करना है। फिर इसके बाद यहाँ से आपको आपका साइड फिंगर होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करते रहना है। तो फिर आपका ये नया फिंगर लग जाएगा। चलिए तो बैक आते हैं। इतना करने के बाद आपको डन कर देना है। फिर इसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे फेस लॉक है। तो गाइज़ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ये जो कुछ इस प्रकार से है, ये मैं दिखावे के लिए किया था, ना कि ये रियल है। तो गाइस अगर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट लगता है तो पीछे सेंसर भी लगता है। जैसे कि यहाँ पे ये जो साइड सेंसर है ना, ये डिस्प्ले के पीछे लगता है। तो ये डिस्प्ले के पीछे नहीं होगा तो आप डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। तो इस प्रकार से अगर आप भी किसी को दिखावा करना चाहते हो तो आप इस प्रकार से वॉलपेपर बना सकते हो और अपने मोबाइल पे सेट कर सकते हो ये डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का आइकन लगा के। और फिर इसके बाद आपको अपने मोबाइल पे फेस लॉक लगा लेना है। फेस लॉक कैसे लगाया जाता है इसके बारे में मैं आपको बता दूं, अगर आपको नहीं पता है तो। चलिए तो फेस लॉक के बारे में भी हम आपको बता देते हैं। आपको अपने मोबाइल के सेटिंग वाले ऑप्शन के ऊपर आ जाना है, ऐप्स पे सिक्योरिटी पे आ जाना है। फिर इसके बाद आपको फेस लॉक ऐड के ऊपर आए क्लिक कर लेना है और जो आपके मोबाइल का पासवर्ड है वो पासवर्ड दे देना है। चलिए तो पासवर्ड हम दे देते हैं। तो हमने पासवर्ड दे दिया है। यहाँ से आप डिलीट कर सकते हो अपना जो फेस लॉक है और उसे आप फिर से अपना ऐड कर सकते हो। तो चलिए तो मैं आप फिर से ऐड करते हैं और ऐड करके अपना कर लेना। तो इस प्रकार से आप भी अपने फेस लॉक को ऐड करके और उस प्रकार का फिंगरप्रिंट का अपने मोबाइल पे दिखावा कर सकते हो, ना कि रियल में नहीं आता है। ऐसा किसी भी फ़ोन पे नहीं होता है। अगर साइड या बैक फिंगर है तो वो बैक ही रहता है, ना कि डिस्प्ले पे। तो ये आप लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाता है, आप ऐसे बेवकूफ़ ना बनिए। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thanks for watching.